नमस्ते दोस्तों, CineMahaul पर आपका स्वागत है। मैं अजय ब्रह्मात्मज आज छपाक का रिव्यू लेकर आया हूँ। छपाक मैंने देख ली है और मैं चाहता हूँ कि आप भी देखें। इसलिए देखें कि हमारे समय की लोकप्रिय अभिनेत्री जो अपनी लोकप्रियता के शीर्ष पर है, वह एक ऐसा विषय चुनती है जो बहुत ही मौजू है, जो बहुत ही ज़रूरी है और जो सभी दर्शकों को देखनी चाहिए। यह फिल्म लक्ष्मी अग्रवाल की कहानी पर आधारित है। लक्ष्मी अग्रवाल जो खुद एसिड अटैक की विक्टिम रही थी और जिन्होंने एक लंबे संघर्ष के बाद उसमें अलग किस्म की विजय हासिल की। उन्होंने अपने वकील के साथ एक लंबी लड़ाई लड़ी और इस लड़ाई में एसिड की बिक्री को रेगुलेट करवाया, उसके अलावा इसकी सज़ा बढ़वाई, इसके अलावा इसका कंपनसेशन ज़्यादा करवाया, साथ ही एक अवेयरनेस पूरे विश्व में बढ़ाया और बताया कि एसिड विक्टिम के साथ क्या-क्या बातें होती हैं, उन्हें किन मुश्किलों, किन दर्द से गुजरना पड़ता है। इस दर्द को समझना हो तो बहुत ही संवेदनशील तरीके से मेघना गुलजार ने, मेघना गुलजार की एक खासियत है और यह खासियत खास करके तलवार के बाद से दिख रही है कि वे रियल लाइफ कैरेक्टर उठाती हैं, रियल लाइफ कैरेक्टर को आ, बहुत ही काव्यात्मक तरीके से, संवेदनात्मक तरीके से पर्दे पर पेश करती हैं। उनके बायोपिक में बड़बोलापन नहीं होता है, उनके बायोपिक में ज़्यादा मुलम्मा नहीं चढ़ाया जाता है, न तो संवेदना, न तो भावना और न ही आक्रामकता, किसी प्रकार की कोई बात। एक बहुत ही ठंडे दिमाग से, ठंडे दिल से कोई बात कही जाती है और साफ कही जाती है। हम कह सकते हैं चूँकि वह गुलजार की बेटी है और भारतीय समाज में हम ऐसा मानते हैं कि यह प्रभाव कहीं ना कहीं से ग्रहण होता है, हो सकता है गुलजार का असर हो, लेकिन इसमें एक इंडिविजुअल टैलेंट की भी बात होती है। परंपरा परंपरा हमें मिलती है, लेकिन उसमें व्यक्तिगत प्रतिभा का बहुत बड़ा योगदान होता है। मैं मेघना गुलजार को बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने लगातार अपनी फिल्मों से ये साबित किया है कि वह अलहदा फिल्म मेकर हैं, अपने समय की बहुत ज़रूरी कहानियां कह रही हैं। फिल्म की कहानी की बात करें, फिल्म के अभिनय की बात करें तो दीपिका पादुकोण ने अपने लाइफ का वन ऑफ द बेस्ट अभिनय यहाँ पेश किया है और इस अभिनय को करने में निश्चित रूप से उनके मेकअप, उनके प्रोस्थेटिक का बहुत ही बड़ा कमाल है, बहुत बड़ा असर है। और इस प्रोस्थेटिक को जिसने भी बनाया है, हम उसका नाम नहीं जानते और याद नहीं है, शायद किसी विदेशी महिला ने यह काम किया है, उनको बधाई दी जानी चाहिए कि वो प्रोस्थेटिक कहीं से भी आपको अलग सा चिपका हुआ सा चेहरे पर कुछ लगाया हुआ सा नहीं दिखता। ऐसा लगता है कि दीपिका पूरी ट्रांसफॉर्म हो गई हैं और उनके अदाकारी में इस ट्रांसफॉर्मेशन का बहुत बड़ा असर है। तो यह फिल्म देखी जानी चाहिए, इसलिए भी देखी जानी चाहिए कि दीपिका अपने अभिनय कैरियर की एक ऊंचाई पर यहाँ दिखती हैं और उस चीज़ों को लेकर आती हैं जो कि बहुत ज़रूरी है। फिल्मों के बाहर की दुनिया में उन्होंने जो अपनी अपना पक्ष दिखाया है और एक तरीके से कह लें कि अपनी पॉलिटिक्स जाहिर कर दी है, वह भी काबिल तारीफ़ है। उसी बात को लेकर उनकी आलोचना हो रही है, तो इसलिए भी हमें उनके समर्थन में यह फिल्म देखनी चाहिए। यह फिल्म बहुत ही संक्षेप में, पहली बार लंबे समय के बाद मुझे अचानक जब इंटरवल हुआ तो पता चला कि अरे एक घंटे से ज़्यादा सब वक्त बीत गया। फिल्म इतने अच्छे तरीके से, इतने अच्छे तरीके से पूरी बात कहती है और कि ये समय कब बीतता है पता नहीं चलता। हाँ, बाद के जो कह लें कि उत्तरार्ध है फिल्म का, उसमें थोड़ी दिक्कत लगती है, जहाँ पे कहानी प्रेम कहानी में थोड़ी तब्दील होती है। आ, हिंदी फिल्मों की अपनी एक कह लें कि वो घेराबंदी है, एक तरीके का फ्रेम है जिसमें प्रेम कहानियाँ आ ही जाती हैं। प्रेम उनमें हुआ था, हम सभी जानते हैं कि लक्ष्मी अग्रवाल की ज़िंदगी में आलोक दीक्षित आए और उनका प्रेम हुआ। आ, लेकिन यह फिल्म उस प्रेम कहानी से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जहाँ दो इंडिविजुअल मिलते हैं और एक जिद के साथ खड़े होते हैं और उस जिद को पूरा करते हैं। उस जिद को पूरा करने में उनके बीच प्रेम और पनपता है, गाढ़ा होता है और बहुत ही खामोश तरीके से जाहिर होता है। इस खामोश प्रेम को गीतों से, शब्दों से गुलजार ने बहुत अच्छी तरीके से फिल्म में व्यक्त किया है। यह फिल्म दर्शनीय है आ, साथी कलाकारों के लिए भी, खास करके विक्रांत मैसी ने जो भूमिका अदा की है, जिन्होंने फिल्म में आलोक दीक्षित का किरदार निभाया है, उन्होंने बहुत ही बराबर का साथ दिया है। इसके अलावा जिसने एसिड अटैकर की भूमिका निभाई है, फिल्म में उनका नाम बशीर है, मुझे कलाकार का नाम नहीं मालूम, उन्होंने भी बहुत अच्छा काम किया है। इस फिल्म में जो बहुत ही सिग्निफिकेंट किरदार हैं, कुछ एक वकील हैं, एक जो सिराज हैं, सिराज जो लगातार मदद करती हैं मालती की, जो फिल्म में लक्ष्मी अग्रवाल का नाम रखा गया है मालती, उसकी। यह फिल्म उभर के एक बहुत ही खूबसूरत फिल्म के तौर पर उभर के आती है और इस खूबसूरती को बयान करना तभी संभव होगा या तभी आप समझ पाएंगे जब आप खुद इस फिल्म को देखेंगे।
यह फिल्म कई स्तरों पर चलती है। एक तरफ यह लक्ष्मी अग्रवाल यानी कि मालती की कहानी है, एक तरफ यह समाज में आ, उन महिलाओं की कहानी है जो मना करने के बाद पितृसत्तात्मक समाज में किस तरीके के आ, मुश्किलें झेलती हैं, उन पर किस तरीके से एसिड अटैक किया जाता है। फिल्म के अंदर एक संवाद है कि जो लड़कियां पढ़ना और बढ़ना चाहती हैं उन पर ही एसिड अटैक होता है। यह बात एक हद तक सच है, लेकिन उससे बड़ी सच्चाई यह है कि जो जिन लड़कियों ने मना किया है, जिन लड़कियों ने प्रेम से इनकार किया है, जिन लड़कियों ने सामने से मिल रहे प्रपोजल से इनकार किया है, उन पर अटैक ज़्यादा हुआ है। या कहीं न कहीं यह पुरुष सत्तात्मक समाज की रूढ़िवादी सोच है कि तुमने मना कैसे कर दिया मुझे। यह सामंती प्रवृत्ति है और इसकी घोर निंदा होनी चाहिए और यह फिल्म उस बात को रेखांकित करती है। इसमें सभी लोग शामिल हो सकते हैं। आ, मालती जोशी के परिवार का दर्द, जो परिवार एसिड अटैक जो होता है, एसिड विक्टिम जो होता है, सिर्फ उसी पर, ये तो उसकी अपनी निजी पीड़ा होती है, निजी जलन होती है जिसको वह बयान नहीं कर पाती, लेकिन उसका परिवार भी उस दर्द से गुजरता है। इस फिल्म में बहुत ही सूक्ष्म तरीके से, बहुत ही बारीक तरीके से मेघना ने इस बात को रखा है। पिता, माँ, भाई के जरिए ये बातें सामने आती हैं। एक आ, लोगों के अंदर मीडिया की भूमिका कह लें कि मीडिया की भूमिका जिस तरीके से आजकल हो गई है, इस फिल्म में दिखता है कि मीडिया कैसे एक पॉजिटिव भूमिका निभा सकता है, वहाँ भी बात रेखांकित होती है। तो यह फिल्म कई स्तरों पर अपील करती है। हाँ, फिल्म मेकिंग के हिसाब से कह लें और थोड़े से क्राफ्ट के लेवल पर कह लें तो फिल्म के पटकथा की बात करें तो उसमें कहीं कहीं थोड़ी दिक्कत है, जिसकी वजह से यह फिल्म आ, उतनी असरकारी नहीं हो पाई है, क्राफ्ट के तौर पे बहुत प्रभावित नहीं करती है। लेकिन शायद यही शिल्प और शैली है मेघना गुलजार की, वो बहुत ही सादे तरीके से अपनी बात कहती हैं और इस फिल्म में भी उन्होंने यही कोशिश की है। मैं आखिर में फिर से दीपिका पादुकोण को धन्यवाद दूंगा और उनको बधाई दूंगा कि उनमें जो ये सोच के स्तर पर जो परिवर्तन आया है, अपने अप्रोच के लेकर के जो परिवर्तन आया है, उसके लिए उनको बधाई। और वो इस पर कायम रहें, आगे भी ऐसी फिल्में करने की कोशिश करें। होता क्या है कि एक स्टार हिंदी समाज में, भारतीय समाज में जब स्टार इस तरीके की भूमिकाएं करता है, इस तरीके की फिल्में बनाता है, तो उसका व्यापक असर होता है। हम मामूली सी बात याद दिलाऊं आपको, जेएनयू में जो घटना हुई है, हिंसा की घटना, उसके बाद लगातार प्रतिरोध पूरे देश में चल रहा है, लेकिन एक दीपिका की वहाँ मौजूदगी, खामोश मौजूदगी ने जो असर डाला है वो लाखों शब्दों से बयान नहीं किया जा सकता था। या विरोध प्रदर्शन की एक अलग कह लें कि प्रतीक के तौर पर दीपिका उभरी हैं और प्रतिरोध की धारा उन्हें टच कर गई है। धारा मीन्स करंट, प्रतिरोध का करंट जब टच करता है तो आप वही नहीं रहते जो उसके पहले रहते हैं। तो बधाई और शुक्रिया, आप फिल्म ज़रूर देखें। आ, मेरा नाम अजय ब्रह्मात्मज है। CineMahaul पर आप यह देख रहे हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरा हौसला बढ़ाएं। धन्यवाद, शुक्रिया। मैं।